नमस्कार, मैं हूं अनुराग, आप देख रहे हैं बेबाक बात। इस समय अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा जी हमारे साथ हैं। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
श्री शिवाय नमस्ते।
पंडित जी, दो लाइनों ने लोगों का जीवन बदला है, एक लोटा जल बदल देगा कल।
ये तो देवाधिदेव महादेव की कृपा, भगवान शंकर की बड़ी करुणा है, जो एक लोटा जल सारी समस्या का हल जनमानस में एक कहेंगे तो साधारण बोल में भी चल रहा है, पर देखा जाए तो वास्तवता है, जो व्यक्ति भटक रहे थे, अलग-अलग कहीं ना कहीं मार्ग से जा रहे थे, अब उनको एक लक्ष्य मिल गया कि हमें शिवधाम तक जाना है, शिव जी को एक लोटा जल चढ़ाना है। हमने तो ये देखा है कि कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जैसे कोई घर का बुजुर्ग होता है ना, घर का बड़ा होता है, तो अपने दिल की बात कहना रहती है तो घर के बड़े से कह देते हैं। ऐसा ही शिव को बड़ा मानकर लोग अपने दिल की बात भगवान शंकर से कह रहे हैं। तो ये एक अलग प्रेरणा जनमानस में पहुंची है जो आज देखने को मिल रही है।
वैसे भी भगवान शिव के बारे में तो कहा जाता है, अगर आधुनिक तरीके से कहें तो वो तो डिपार्टमेंटल स्टोर है, हर चीज़ मिलती है उनके पास। पिते का, पिता की बीमारी, खुद की शिक्षा, शादी विवाह नहीं हो रहा है तो।
जी, ये तो सत्य है। हमारा चौबीस हजार श्लोक का जो शिव महापुराण की कथा है, उसमें श्री वेदव्यास जी ने सभी चीजें बताई है। कई लोग कहते हैं गुरुजी आप इतने सारे उपाय बता देते हो, लोगों ने उसको कहा कि टोटके बता देते हैं, पर जिसने शिवपुराण नहीं पढ़ी उसको लगेगा कि गुरुजी उपाय बताते हैं या टोटके बताते हैं। पर यदि जिसने शिव महापुराण की कथा अगर एक बार पढ़ ली है, अपने जीवन में उतार ली है, तो उसको ये ज्ञान हो जाएगा कि वेदव्यास जी ने शंकर जी को जो दही चढ़ता है या शहद चढ़ता है, या काली तिल चढ़ती है या बेलपत्र चढ़ता है या शहद चढ़ता है, घृत चढ़ता है, धतूरा चढ़ता है, एक एक चीजों की महत्वता है। शिव महापुराण जो अभी कोरोना काल से लोगों के दिल में जो बैठी है, उसका मूल लक्ष्य ही यही है कि लोगों को ये मालूम पड़ गया कि शिव जी का पूजन का आनंद क्या है, भगवान शंकर को रिझाने का एक सुख क्या है।
तो तमाम तरह की पूजा विधियाँ बताई जाती हैं। हम अगर सनातन पद्धति में जाएं तो नवधा भक्ति हमारे यहाँ है, तो सर्वश्रेष्ठ भक्ति किसे मानते हैं आप?
बिल्कुल सही बात है। प्रथम भक्ति का जो गुणगान करा गया है, प्रथम भक्ति अपन जो संतों के साथ बैठकर सानिध्य करते हैं, संतों का सानिध्य लेते हैं या अपन कथा सत्संग श्रवण करते हैं, इस भक्ति को श्रेष्ठ माना गया। इसी के माध्यम से हमें ज्ञान प्राप्त होता है और परमात्मा की चरणारविंद तक पहुंचने की एक सीढ़ी मिल जाती है।
पर लोगों को ऐसा लगता है कि हम क्यों संतों के पास जाएं, हम क्यों गुरुओं के पास जाएं, क्योंकि आजकल कई लोगों ने माहौलों को बिगाड़ रखा है कि एक लोगों, कई नवयुवक टीम को डर सा लगता है, भय सा लगता है किसी गुरु के पास जाने में, किसी संत के पास जाने में, कि ऐसा नहीं हो कि कहीं ना किसी किसी हुआ फिल्मों के माध्यम से संतों को, महात्माओं को, गुरुजनों को कहीं ना कहीं टारगेट बनाया गया, उसके कारण बस लोगों में भय उत्पन्न हुआ। पर ऐसा नहीं है, कोई अगर सही संत आपकी जिंदगी में आ गया, कोई सही गुरु आपके जीवन में आ गया, तो वो आपके लक्ष्य तक पहुंचाकर ही मानता है। और शिव वो गुरु है कि प्रत्येक जीव को कहीं ना कहीं पद प्रतिष्ठा देता ही है।
शिव तो संगीत के देवता हैं, नृत्य के देवता हैं, उनकी उनकी तो मतलब बखान करते करते मुझे लगता है सदियां गुजर जाएंगी।
बिल्कुल सही है, एकदम सत्य है। माता सरस्वती को भी अगर वीणा का स्वर दिया है तो भगवान शंकर नटराज ने ही दिया है। भगवान गणेश जी को अगर रिद्धि सिद्धि दी है तो भगवान शिव ने ही दी है। कुबेर को अगर खजाना दिया है तो भगवान शंकर ने ही दिया है। ये तो आप बिल्कुल सत्य कह रहे हैं कि वो कहते हैं ना कि उसके पास सारा खजाना है।
रावण को रावण बना दिया।
<laughs> सही है, बिल्कुल सही है। रावण को जो दिया, लंकाधिपति बनाया, जो सोने की लंका देना, ठाट देना और सब कुछ दे दिया, वो शिव ने ही दिया।
अच्छा, युवा पीढ़ी बीच में कुछ भटक गई थी, मुझे लगता है कि उम्मीदें कभी नहीं छोड़ना चाहिए, लाइन पे आएंगे सारे लोग। आप भी अपनी कथाओं में अक्सर निशाना भी लगाते हैं उन पे और समझाइश भी देते हैं।
जी, ज़रूरी है आज के समय में जो युवा पीढ़ी कहीं ना कहीं उनको लगता है कि हम अगर धर्म से जुड़ रहे हैं तो हम कहीं गलत कर रहे हैं। कई लोगों के मन में ये सब भ्रम होता है, हम अगर पुराण में जा रहे हैं तो ये दिखावा है, हम मंदिर जा रहे हैं तो ये ढोंग है, हम किसी सदगुरु की शरणागति में हमारे माता पिता के साथ जा रहे हैं तो वो प्रपंच है, या हम कोई पूजन कर रहे हैं तो वो ढोंग प्रपंच है। पर हम कहेंगे कि इनको लगता है कि ऐसा कि ऐसा है, परंतु हमारा इतना सा कहना है, आप कहीं मत जाओ, आप अपने घर में रहो, पर अपने हृदय से अपने शिव तत्व को प्राप्त करने का प्रयास करो। कोई एक लक्ष्य मानो, हनुमान जी को लक्ष्य मान लो, राम जी को लक्ष्य मान लो, कृष्ण जी को लक्ष्य मान लो, देवी जी को लक्ष्य मान लो, शिव जी को लक्ष्य मान लो, आप उनकी आराधना करो, आप भटकना छूट जाएगा आपका। जो भटकन है आजकल की नवयुवक पीढ़ी में थोड़ा सा भटकन तो आ ही जाता है, सोशल मीडिया के माध्यम से कहीं कुछ देख लिया, कहीं कुछ पा लिया तो भटक जाते हैं। पर ऐसा नहीं, अगर आप शंकर की भक्ति में कहीं ना कहीं लगे हुए हैं या राम भक्ति में, कृष्ण भक्ति में कहीं ना कहीं लगे हैं तो उसका फल जरूर मिलेगा।
एक एक बड़ा चैलेंज, आप कथावाचक हैं और भी कई सारे देश में कथावाचक हैं, सनातन के लिए तमाम सारे लोग काम कर रहे हैं, तो एक बड़ी चुनौती आप सबके सामने है कि क्लब, कसीनो, इन, इनसे बच्चों को मंदिर तक लाया जाए।
बहुत जरूरी है। इंदौर की कथा में हमने ये बात उठाई थी कि आज नवयुवक बेटा बेटियां जो क्लबों में जा रहे हैं, कैसीनो में जा रहे हैं और गलत व्यसनों में डूबे हुए हैं, शिव जी के भांग पीने को या शंकर भगवान की भक्ति को कहीं ना कहीं धतूरा खाने को या भांग पीने को, धुएं के छल्ले उड़ाने को या गांजा पीने को या चिलम लगाने को, ये शिव की भक्ति मानते हैं।
या नशे धुएं के छल्ले उड़ाने से जोड़
हमारे यहाँ भगवान देवाधिदेव महादेव की ऐसी भक्ति का कोई प्रमाण नहीं है कि आप नशा करेंगे तो शिव भक्ति होगी। शिव की भक्ति ही एक नशा है। आप उसको गलत माध्यम से ले जा रहे हैं कि भगवान भोलेनाथ भी गांजा पीते थे या भोलेनाथ जी भी चिलम लगाते थे या भोलेनाथ जी भी भांग पीते थे, तो ये तो एक गलत सोच, गलत विचार की ओर लोगों को ले जाना। ये उनको दर्शाने वाले, जब उनको नशे में डालते हैं ना, तो वो पहले देवी देवता के माध्यम से ही डालते हैं कि देखो तुम्हारे देवता भी तो कर रहे हैं, तुम्हें करने में क्या दिक्कत है। पर वो गलत, उसको दर्शाया गलत जाता है, उसकी सोच गलत दिखा दी जाती है। हमारा तो इतना सा निवेदन है आज की पीढ़ी से, अपने कर्म के प्रति, लक्ष्य के प्रति पूर्ण समर्पित रहिए और जितनी मेहनत कर सकते हो उतनी मेहनत करिए, और साथ में उस मेहनत के साथ में अपने इष्ट देव, भले आपके घर के कुल देवता या गुरु कोई हो, उससे एक मार्गदर्शन लेते रहिए, आपका जीवन आपके लक्ष्य तक पूर्ण जाए।
पंडित जी, ऐसा नहीं लगा कि हमने बच्चों को जो पढ़ाया, जो शिक्षा दी, वो सारी की सारी आयातित थी हमारी शिक्षा। जो इतिहासकार थे वो भी बाहर से आए, उन्होंने हमारे बारे में लिखा, हमने उसको सच मान लिया, तो कहीं गड़बड़ियाँ बहुत शुरू से चलती रही हैं।
देखिए, शिक्षा पद्धति में पहले जब तक गुरुकुल की शिक्षाएं चली हैं उस समय पर तो कोई गड़बड़ी नहीं चली, पर गुरुकुल की शिक्षाएं जब समाप्त हुई हैं और विदेश की शिक्षाएं जब यहाँ आकर उन्होंने देखा, हमने अपने प्रवचनों में भी कई बार कहा, गुरुकुल की जो शिक्षा होती है वो राजा बनाने का काम करती है। राम को राजा बनाया, कृष्ण को राजा बनाया, बुद्ध को राजा बनाने का प्रयास किया, महावीर को राजा बनाने का प्रयास किया। हमारे गुरुकुल की जो पद्धति थी वो व्यक्ति को राजा बनाना सिखाती है, पर जो बाहर की एजुकेशन आई हैं ये व्यक्ति को नौकर बनाने का कार्य करती है कि आप हमारी कंपनी में जॉब कर सकते हो, हमारे यहाँ नौकरी कर सकते हो, आपको इतने का पैकेज मिल जाएगा। आपको ये नहीं सिखाया जाएगा कि आप इस कंपनी के मालिक कैसे बनेंगे। कंपनी का मालिक बनाना, राज सिंहासन पर बिठाना, ये गुरुकुल की शिक्षा सिखाती थी कि आप किस पदवी तक पहुंच सकते हो। आज भी आप किसी गुरु की शरणागति में बैठे हो तो आपको नौकर के पद पर नहीं देखना चाहेगा, वो आपको गुरु के पद पर देखना चाहेगा, प्रतिष्ठा के पद पर देखना चाहेगा। वो कभी नहीं चाहेगा कि मेरा शिष्य नीचे की ओर जाए, ऊपर की ओर उठे।
बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात पंडित जी ने कही है। शिक्षक जो होता है वो आपसे बदले में फीस लेता है और आपको योग्य बनाता है। शिक्षक कभी आपको ज्ञानी नहीं बना सकता, ज्ञान तो गुरु ही देते हैं और गुरु वही होता है जो अपने शिष्य के गुरूर को ख़त्म कर दे।
बिल्कुल, अंदर का जो गुरूर है, अंदर का जो अहंकार है, भीतर किसी से ईर्ष्या रखना या किसी के प्रति भेदभाव रखना, गुरु वो होता है ये सब चीजें समाप्त करने का प्रयास करता है। हम ये नहीं कहते कि शिक्षा कहीं गलत है, अगर असली शिक्षक है जिसने अपने बच्चे को अव्वल बनाने का, प्रबल बनाने का अगर प्रयास किया है, तो वो शिक्षक भी एक गुरु का पद है और वो अपना तत्व निभाता है और एक बच्चे को ऊपर तक पहुंचाता है।
गुरुकुल की पद्धति और स्कूल की पद्धति में अंतर है। गुरुकुल की पद्धति में रहने का, संस्कारों का एक तरीका सीखने को मिलता है। आज उस समय पर माता पिता को प्रणाम करना सिखाते थे गुरुकुल में, बड़ों को आदर करना सिखाते थे। स्कूल की पद्धति में गुड मॉर्निंग, गुड नाइट और इसके साथ में हेलो और हाय सिखाया जाता है। हम कहेंगे प्रत्येक स्कूल के अंतर्गत अगर आप वही गुरुकुल की पद्धतियाँ लेकर आए तो मेरे bharat को फिर विश्व गुरु बनने में देरी नहीं लगेगी।
पंडित जी को आप सुन रहे थे, पंडित जी गुरुकुल क्यों आवश्यक है इस पर प्रकाश डाल रहे थे। बातचीत का ये दौर जारी रहेगा, फिलहाल लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
अच्छा, मस्ती और मुझसे। कौन कहता है पनीर सीधा साधा होता है? ये ना तो सीधा है ना सादा, चटपटा है।
नया Milk Magic healthy cube bites spice infused paneer. खाओ कभी भी कहीं भी। Milk Magic healthy cube bites, paneer पे अब मस्ती चढ़ गई।
फिर है रण की तैयारी।
कौन है किस पर भारी?
हर तरफ बेरोजगारी।
किसकी है ये जिम्मेदारी?
हम दिखाएँगे सिर्फ सच।
हर रोज dakhal news पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हमारे साथ पंडित प्रदीप मिश्रा जी हैं। उनकी कथाएँ आप लगातार सुनते हैं, उनके बताए हुए उपायों से आप जीवन भी बदलने की कोशिश करते हैं। पंडित जी, एक बड़ी समस्या है कि लक्ष्मी जी कैसी हैं?
<laughs> देखिए, लक्ष्मी के पीछे भागोगे तो वो कभी नहीं आती, नारायण के पीछे भागोगे तो लक्ष्मी आ जाएगी। हमारे यहाँ कहते हैं कि अगर बहन को बुलाना है तो जमाई को पहले निमंत्रण दे दो तो बहन हमारे घर आ जाती है। उसी तरह माता लक्ष्मी को पाने के लिए लोग बाग बहुत आप यूट्यूब से खंगालेंगे या आप अपने सोशल मीडिया में देखेंगे तो रोज प्रतिदिन आ जाएगा कि लक्ष्मी को प्राप्त करने का एक बड़ा सारा उपाय है या लक्ष्मी को प्राप्त करने का एक सरल तरीका है। पर उस उपाय में यह नहीं दिखाया जाएगा कि आप भगवान विष्णु के चरणारविंद की सेवा करें या शिव जी को एक लोटा जल चढ़ाएँ या वृक्षारोपण करें। बेलपत्री का एक वृक्ष लगा देने पर भी लक्ष्मी की प्राप्ति है, क्योंकि बेलपत्री के नीचे तो लक्ष्मी का वासा होता है। या किसी नदी, सरोवर, तालाब, बावड़ी, कुआँ आदि आदि को आप उसके अनुसार सरोवर को भी अगर संवारने का प्रयास करते हैं तो वो भी हमारे यहाँ लक्ष्मी की प्राप्ति है। ऐसा नहीं हमारी प्रकृति को बचाते हैं तो लक्ष्मी की प्राप्ति का मूल तत्व रहता है।
अच्छा, आपके बारे में एक बात और कही जाती है कि आपको क्या लगता है, आप टोटके बताते हैं कि उपाय बताते हैं लोगों को?
देखिए, जिसको लगता है कि गुरुजी टोटके बताते हैं, हम उनसे कहते हैं एक बार शिव पुराण जरूर पढ़ें। शिव महापुराण में अगर वेद व्यास जी ने वो लिखा है और आप कहते हैं कि टोटके बताते, तो हो सकता है वेद व्यास जी ने हमको टोटके दिए होंगे या हम वो बता रहे हैं।
जो हमारे शास्त्रों में लिखा गया है, जो हमारे शास्त्रों में वर्णन किया गया, काली मिर्च चढ़ाना, काली तिल चढ़ाना, धतूरा चढ़ाना, दुर्वा चढ़ाना, दही चढ़ाना, या शिव जी की आराधना में वृक्षा, वृक्ष के नीचे बैठकर कैसे पूजन करना, ये सब लिखा हुआ। अब उसको जनमानस अगर टोटका समझे तो हम तो कहेंगे जैसा आपकी मर्जी, पर मूलतः यह है कि ये शास्त्र की बात को जनमानस तक लेकर आए। अगर शास्त्र की बात जनमानस तक नहीं आती तो आज इतने लाखों लोगों को लाभ नहीं मिलता। आज लोग अपने अपने, हमसे तो कम ही मिलते हैं, मिलते तो केवल टीवी पर कथा सुनते हैं और उपाय करते हैं, और उपाय करते हैं उसका लाभ मिलता है।
अच्छी बात कही है कि आप भले इसको टोटका माने, अगर आपको उससे लाभ होता है तो उस पूजा को ज़रूर करना चाहिए, उस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। आपके पास सबसे ज़्यादा समस्या लेके क्या आते हैं जब भी लोग मिलते हैं, क्या कहते हैं आप?
मेरा मिलना नहीं होता, समस्या के लिए मैं कभी भी नहीं मिलता, ना ऐसा कि कोई मेरे पास आकर कहेगा कि हमको ये रोग है और आप कोई उपाय बता दो, या हमको ये कष्ट है आप उपाय बता दो, मैं कभी भी नहीं मिलता इस चीज़ के लिए, क्योंकि हम समस्या का हल एक लोटा जल बताते हैं तो फिर हमारे लिए, हमारे पास क्यों आना उस समस्या के लिए। जब महादेव बैठा है, पिता बैठा है, तो बच्चों को मेरे पास आने की जरूरत ही नहीं, मेरे महादेव के पास जाओ, शिव मंदिर तक जाओ, शंकर की चौखट तक जाओ, अपने नजदीक में जो शिवालय है उसकी आराधना करो। हमने तो ये भी नहीं कहा कि कोई बहुत दूर शिवालय पर जाइए, आपके घर के पास जो शिवालय वहां जाओ, वहां पर बाबा मिलेगा। जैसे एक बड़ा हॉस्पिटल होता है तो छोटे-छोटे क्लिनिक हर शहर में खुले हुए होते हैं। पहले अपना जो साधारण हॉस्पिटल अपने गांव का, अपने नगर का, पहले उस हॉस्पिटल में जाकर प्राथमिक जांच कराइए, प्राथमिक जांच कराकर फिर बड़े हॉस्पिटल में भेजा जाता है। उसी तरह पहले अगर आपको तकलीफ है तो अपने पास में जो शिवालय है उसके पास जाइए, एक लोटा जल चढ़ाइए, उससे कहिए बाबा से, जब आपके जीवन में कोई नहीं अच्छा लगे तब कुबेरेश्वर धाम आइए, जरूर बाबा मिलेगा।
भोले हैं शिव, और भोले को आप कहीं भी प्रसन्न कर सकते हैं जैसा पंडित जी बता रहे हैं। दूसरा ये था कि इनकी पूजा में कुछ विशेष ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं अनिष्ट ना हो जाए।
नहीं नहीं, मेरा देवाधिदेव महादेव, लोग कहते हैं कि शंकर रुद्र है, रुद्र किसके लिए है? जो गलत कार्य करता है, जो गलत चीजें करता है। माता पिता तो उस पर नाराज होंगे ना, बेटा गलत काम करेगा, एक बेटा अच्छा काम कर रहा है तो उस पर तो प्रसन्न नहीं होंगे। आप अगर कोई गलत चीज कर रहे हैं तो माता पिता भी प्रसन्न, रुष्ट होते हैं, तो शिव भी रुष्ट होते हैं। पर मेरा महादेव कभी ये नहीं कहता कि मुझे तुम कपड़े चेंज करोगे तो मैं मिलूंगा, कोई दूसरा कलर का कपड़ा पहनकर आओगे तो मिलूंगा। मेरा महादेव कहता कलेजा चेंज करोगे तो मैं मिल जाऊंगा, आपका दिल चेंज कर लीजिए मैं मिल जाऊंगा। मुझे रिझाने के लिए आपको कपड़े बदलने की जरूरत नहीं है। आप जैसे हो, एक बच्चा कीचड़ में गिर जाता है और कोई मोहल्ले का लोग उसको अपने गले नहीं लगाता, उसको नहला देगा, कपड़े बदल देगा, सब कुछ कर लेगा, पर गले से नहीं लगाएगा। पर माँ देख लेगी ना कि मेरा बेटा कीचड़ में गिरा तो सबसे पहले उसको गले से लगाएगी, इतना रो रहा है तो पहले गले से लगाती है। कोई कितना भी गंदा हो, कितने भी गलत विचार हो, कितनी भी गलत जगह से आया हो, अगर वो शंकर को पाना चाहता है तो शिव उसको गले लगाता है।
ये भी फिर एक महत्वपूर्ण बात थी कि आप कपड़ों के कलर ना बदलें, कलेजा बदलें, दिल बदलने, मन बदलने, आपकी स्थिति ठीक होने लगेगी। एक सवाल और था कि आपके बेलपत्री के जो उपाय हैं उनकी पूरे देश में खूब चर्चा होती है, तो
<laughs> बेलपत्री तो खुद ही एक उपाय है। बेलपत्र तो मेरे बाबा का एक आनंद विषय है, क्योंकि जगदम्बा पार्वती जी के चौसठ योगनियाँ बेलपत्र में है, माँ लक्ष्मी बेलपत्र में है, सरस्वती बेलपत्र में है, और सारी देवियाँ, सारे तैतीस कोटि देवी देवता बेलपत्र के नीचे विराजमान रहते हैं। तो बेलपत्र की तो एक डंडी हो, चाहे बेलपत्र की जड़ हो, चाहे बेलपत्र का तना हो, वो तो स्वयं में ही एक देवता है। तो वो तो अगर शिव को चढ़ा दिया या आपने कहीं समर्पित कर दिया या बेलपत्र चढ़ी हुई खा ली, तो औषधि का कार्य तो करेगी जो मेरी माँ स्वयं उसमें विराजमान है।
आप आप वैष्णव हैं और शिव जी के भक्त हैं।
जी। शंकर जी भी तो प्रथम वैष्णव की गिनती में आते हैं। भगवान शंकर को प्रथम वैष्णव माना गया है। जब मेरे राम जी का अवतार हुआ था तो शिव जी सबसे पहले दर्शन करने गए थे। भगवान कृष्ण का अवतार हुआ था तब भी, भी मेरे भोलेनाथ सबसे पहले दर्शन करने गए थे। इसलिए हमारी वैष्णव परंपरा में सबसे प्रथम वैष्णव भगवान शंकर को माना गया। नाथद्वारा में जब श्री जी बाबा आए जतीपुरा को छोड़कर, उनका जब स्वरूप आ रहा था, नाथद्वारा की प्रतिमा आ रही थी, तब मेरे महादेव लाइटें लेकर आगे चल रहे थे शंकर जी को रास्ता, नाथद्वारा वाले श्री जी बाबा को रास्ता दिखाने के लिए कि आपको यहाँ स्थापित होना है। आज भी वो देवाधिदेव महादेव का मंदिर नाथद्वारा में विराजमान है, जिसको लोग एकलिंग जी भी कहते हैं, जहाँ लोग पहुँचते हैं। तो शंकर जी टॉर्च लेकर, वो लाइटें लेकर आगे आगे चल रहे थे, महादेव कहते कहते चल रहे थे, ठाकुर घबराना नहीं, आगे चलना है, श्री जी बाबा घबराना नहीं, आगे चलना है, और ठाकुर जी को ले जाकर विराजमान करा नाथद्वारा में। तो वो तो प्रथम वैष्णव है।
फिर ये मत मतांतर क्यों रहे शैव और वैष्णव?
ये तो दुनिया के लोगों ने करा, बिल्कुल ये दुनिया के लोगों ने करा।
ये ये भी क्या इतिहास की गलतियाँ हैं क्या ये?
अपने आप को प्रतिष्ठा देने के लिए लोग कहीं ना कहीं अपने धर्म को बांटने का प्रयास करते हैं। हमारा पंथ अच्छा है, इनका पंथ बुकार है, वो पंथ ठीक है, इस पंथ में कुछ ना कुछ खोट है, उस पंथ में चलिए, इस पंथ में बेकार है। पर शिव पद्धति कभी नहीं कहती कि ये पंथ बेकार है। शंकर ने सबको संजोया है। कोई कहेगा कि ये पद्धति में चलिए, कोई कहेगा उस पद्धति में चलिए। शिव पद्धति एक ऐसी पद्धति है, शंकर को एक लोटा जल चढ़ाना ये कहीं गलत, किसी भी पद्धति के अंतर्गत गलत नहीं है। भगवान को रिझाना है, प्रतिदिन भगवान शंकर को लोटा जल चढ़ाना,
मतलब शव से शिव होने की साधना।
बिल्कुल एक कहीं इसमें कोई खोट नहीं है।
क्योंकि समाज में देखें तो लोग ज़िंदा होके भी मुर्दा जैसे ही जीवन जी रहे हैं।
बिल्कुल सत्य बात है। परिवार में लोग ऐसे रह रहे हैं। आज का परिवार कैसा है, जिस परिवार में चार भाई रह रहे हैं, चार बहुएँ रह रही हैं, आपस में बात ही नहीं करती और प्रयास ये करती हैं सेल्फी लेने में कि हम प्रसन्न दिखें। तो ये कहाँ की रीति है? आप घर में अगर जितने प्रसन्न रह सकते हो तो आपके चेहरे की रौनक तो बता देगी, आपको सेल्फी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी प्रसन्नता का। तो हमारा तो कहना है कि भगवान शिव की जो भक्ति है, भगवान शंकर का जो आनंद है, वो आनंदता ही देता है, उसको आनंद विभोर कहते हैं, आनंद केश्वर कहते हैं।
जो एक पीढ़ी के माता पिता हैं वो तो भक्त थे, फिर एक पीढ़ी आई जो थोड़ी धर्म से विमुख हो गई, सनातन को लानतें देने लगी, तो उन लोगों के लिए क्या कहना चाहते हैं आप?
जो पीढ़ी बीच में आई थी जिसने सनातन धर्म को अपशब्द कहे, गालियां दी, सनातन धर्म से दूर हटे, दूसरे धर्म उनको अच्छे लग रहे थे, हम उनसे कहेंगे अपनी पत्तल में, अपनी थाली में माता पिता ने जो भोजन परोसा है उसको खाने की आदत करिए, उसको खाना चाहिए। दूसरे की थाली में कितना भी अच्छा पड़ा हो उसको झूठन मानकर छोड़ने का प्रयास करिए। अपने सनातन धर्म के आगे कोई धर्म नहीं है। इसी सनातन धर्म से सारे धर्म निकले हैं, चाहे कोई भी धर्म की बात करें वो सारे धर्म इसी से निकले। तो हम अगर सनातनी हैं, हम इस संसार सागर में जन्मे हैं, इस मृत्यु लोक में जन्मे हैं, तो हम भूमि bharat की भूमि पर जन्म लेने वाला व्यक्ति व्यक्ति प्रत्येक व्यक्ति सनातनी कहलाता है। तो हम तो कहेंगे अपने धर्म की कभी ना निंदा करें ना निंदा सुने।
अच्छा, अभी जो देश का वातावरण है इस समय तो आप काशी से लेके उज्जैन तक सब जगह देखिए कि ऐसा लग रहा है कि पुनर्स्थापना फिर हो रही है धर्म की।
सही है। आ, हमने तो ये कोरोना महामारी के बाद से जो देखा है नज़ारा, जिस समय पर कोरोना के अंतर्गत लोग एकदम हताश हो गए थे कि अब कुछ है ही नहीं जीवन में, अलमारियों में, तिजोरियों में धन भरा रहा, बैंकों में धन पड़ा रहा और खाने के लाले पड़ गए, तब लोगों को समझ में आ गया कि ईश्वर भी कुछ है। उसी के अनुसार आज जो नए नए मंदिरों का निर्माण होते चले जा रहा है, पुराने मंदिरों का जीर्णोद्धार होते चले जा रहा है, बड़े बड़े विशाल स्वरूप बनते चले जा रहे हैं। जितना जितना पहले कहते थे गोवा चलिए, पहले कहते थे यहाँ चलिए और वहां चलिए, आज के जमाने में लोग कहते हैं वृंदावन चलिए, उज्जैन चलिए, काशी चलिए, ओमकारेश्वर चलिए, कुबेरेश्वर धाम चलिए। तो ये लोगों की एक बुद्धि में बैठ गया है कि वहां सुंदरता बड़ी है, दर्शन बड़े हैं और वहां जाने पर कुछ ना कुछ अच्छा मिला है।
इससे देश की प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी।
क्यों ना बढ़ेगी, क्यों नहीं मिलेगी? आज बाहर देश में हमारा बल बढ़ा है इस bharat देश का, आज bharat देश की गौरवता बढ़ी है, आज bharat देश की शान सत्ता बढ़ी है और bharat देश का वैभव बढ़ा है। केवल हमारे मंदिरों से, नदियों से, तालाबों से, सरोवर से और वृक्षारोपण से हमारे देश की रौनकता भी बढ़ी।
लेकिन जो लोग हम कहते हैं भगवाधारी हैं, जो सनातनी हैं, कई तरीके से आप लोगों ने भी बड़ा भारी योगदान दिया। मैं तो कहूँगा बाबा रामदेव ने भी एक नई किस्म की जागृति लाई। आप हैं, फिर बागेश्वर धाम वाले हैं या पंडोखर सरकार हैं, तो आप लोगों को कटघरे में भी खड़ा करने की कोशिश की जाती है और आप लोगों से सीखना भी चाहते हैं।
देखिए, ये तो चलता आया है, पूर्व से ही चला आया है। जो मार्ग दिखाने वाला होता है, जैसे एक पिता अपने या भाई अपने भाई को डांटता है ना कि तू गलत कर रहा है, तो भाई को लगता है ये मेरे दुश्मन है। जब कोई सनातन धर्म को आगे बढ़ाने का प्रयास करता है तो दुनिया के लोगों को लगता है कि ये दुश्मन है हमारे, कुछ ना कुछ हमारे साथ में गलत कर रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, गलत सोच रहे हैं, पर उनको ये नहीं लगता कि ये तुम्हारी अच्छे के लिए कर रहे हैं।
आप जिन जिन संतों का नाम ले रहे हैं, या जिस जिस संतों के लिए बोल रहे हैं, कोई भी संत कभी भी अपने शिष्यों के लिए या bharat भूमि में जन्म लिए बच्चों के लिए कभी गलत नहीं सोचेगा, और यहीं के लिए नहीं, बाहर के लिए भी गलत नहीं सोचेगा। हम लोगों का प्रयास रहता है, सभी संतों का प्रयास रहता है किसी ना किसी रूप में सनातन धर्म से लोग जुड़ें और उस धर्म में जुड़कर अपने कहीं ना कहीं दुखी के प्रति आपका दुख दर्द होना चाहिए, सुखी के प्रति आपके चेहरे पर आनंद होना चाहिए, किसी को औषधि की जरूरत है वहां आप खड़े होना चाहिए। ये नहीं कि हॉस्पिटल में गए और देखकर वापस आ गए और बाद में विचार करने लगे कि अच्छा बीमार पड़ा। ना ना ना, उस समय पर आपकी फीलिंग जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि मेरा परिवार का व्यक्ति कोई पड़ा हुआ है, उसके दुख में तुम शामिल होइए। तो ये हमारा सनातन धर्म ही सिखा सकता है, इसके सिवा कोई धर्म नहीं सिखाएगा।
आप सुन रहे थे पंडित प्रदीप मिश्रा जी को, जो बता रहे थे कि सनातन धर्म की खूबियाँ क्या हैं और अभी जो देश में दौर चल रहा है उसके कारण सनातन की और bharat की पुनर्स्थापना एक बार फिर विश्व में हो रही है। पंडित जी, आपने इस वक्त दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। आज इतना ही, आप देखते रहिए dakhal news. नमस्कार।
आप देख रहे हैं dakhal news.